नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king. मैं हूं सोहन शर्मा और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा Malai laddu. बहुत ही टेस्टी, सॉफ्ट, एकदम मुंह में घुल जाने वाले, इतने टेस्टी बनते हैं कि इसको अगर आपने एक बार खा लिया तो इसका स्वाद आप कभी भूल नहीं पाओगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक प्लीज़ पूरा ज़रूर देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और पहली बार हमारा चैनल देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन ताकि मैं जो भी रेसिपी लेके आऊँ आपके लिए नई वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए हम शुरू करते हैं ये Malai laddu बनाना। सबसे पहले मैंने गैस को ऑन किया, उस पर मैंने एक पतीले के अंदर एक लीटर फुल क्रीम दूध चढ़ाया है पनीर फाड़ने के लिए। दूध को गर्म होने देते हैं हम। और दूसरी तरफ फिर मैंने गैस जलाया फुल आंच पे, उस गैस पे मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है। कढ़ाई के अंदर फिर मैं एक लीटर फुल क्रीम दूध ले रहा हूँ, यानी कि मैंने दो लीटर दूध लिया है। एक तरफ एक लीटर दूध छेना फाड़ने के लिए और एक लीटर दूध मावा बनाने के लिए। इसका हम मावा बनाएंगे। और ये मैंने नींबू का जूस लिया है छान के एक बड़ी चम्मच। आप विनेगर वगैरह भी ले सकते हैं, दही के खट्टे पानी से भी फाड़ सकते हैं। और इस नींबू के जूस के अंदर मैं चौथाई कप पानी डाल रहा हूँ। अब इस दूध को, कढ़ाई वाले दूध को आपको चलाते रहना है तेज आंच गैस पे, तेज आंच गैस पे चलाते रहना है। और दूसरे वाला दूध जो है देखिए बॉईल होने आया है। गैस को मैंने धीमी आंच पे कर दिया है, दूध में उफान आ गया है करीब पाँच मिनट बाद। तो मैं इसके अंदर धीरे धीरे जो नींबू का जूस था वो मैं डालूंगा, इस तरीके से चलाऊंगा, फिर थोड़ा नींबू का जूस और डालूंगा। दूध को फाड़ना है हमें अच्छे से, धीरे धीरे डालना है, एक साथ नहीं डालना है जब तक दूध नहीं फटे। ये देखिए इस तरीके से गैस हमारा धीमी आंच पे ऑन है। और अब मैं थोड़ा सा और डालता हूँ, अभी तक पूरी तरीके से दूध फटा नहीं है। फिर से मैंने सारा नींबू का जूस जो है वो डाल दिया, पानी मिला हुआ जो जूस था नींबू का। देखिए दूध हमारा पूरी तरीके से फट चुका है। तो अब हम गैस को कर देते हैं बंद और इसको हम नीचे उतार लेते हैं, गैस से नीचे उतार लेते हैं, गैस को बंद कर देते हैं। और अब मैंने एक छलनी ली है जिसके अंदर हम पनीर को छानेंगे। और आप इस पनीर के पानी को आटा वगैरह लगाने के लिए भी काम में ले सकते हैं, अब अगर आप लेना चाहे तो, नहीं तो आप इसको हटा दीजिए। मैं इसको हटा रहा हूँ, इस पानी को मैं हटा देता हूँ यहाँ से। और इस पनीर को थोड़ा सा हम धो लेते हैं सादा पानी से, इसको थोड़ा धो लेते हैं ताकि इसके अंदर जो खट्टापन ना है वो निकल जाए और इसकी कंसिस्टेंसी वैसी की वैसी रहे, क्योंकि ज़्यादा देर अगर ये गर्म रहा तो चीठा हो जाएगा, इसलिए ठंडा कर देते हैं हम तुरंत, तो ताकि ये जैसा है सॉफ्ट वैसा ही रहेगा। अब इस पानी को हम हटा देते हैं और इसे 10 मिनट या 10 करीब 10 मिनट इसे रख देते हैं, पानी इसका झड़ जाएगा। अब देखिए इधर ये दूध जो चढ़ा हुआ है इसको हम इस तरीके से चलाते हुए अच्छे से कढ़ा लेंगे। इस दूध को इस तरीके से चलाते हुए स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताता रहूँगा कि किस तरीके से आपको दूध को तेज़ आंच पे इसलिए चलाना है ताकि ये दूध अगर धीमी आंच पे अगर आप इसका मावा बनाओगे तो पीला हो जाएगा और तेज़ आंच पे अगर बनाओगे तो ये गाढ़ा रहेगा। दूध थोड़ा कम हो गया तो मैंने दो बड़े चम्मच इसके अंदर नारियल का बुरादा डाला है। आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन बहुत टेस्टी लगता है।
आप नारियल को कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। इधर छेना ठंडा हो गया है, देखिए दूध मैं उधर बीच बीच में चला रहा हूँ कढ़ाई वाला। ये छेना थोड़ा ठंडा हो गया दस मिनट में और इसका पानी भी झर गया। थोड़ा बहुत पानी है, इसको इसे इस तरीके से निचोड़ देना है, या फिर आप कपड़े में लेके इसे निचोड़ सकते हैं। पानी इसका पूरी तरीके से निचोड़ कर निकाल देना है और इस छेने को थोड़ा मसल लेना है इस तरीके से। आप कद्दूकस भी कर सकते हैं, लेकिन हाथ से अच्छे दाने पड़ेंगे इसके अंदर, छोटे छोटे अच्छी तरीके से। इसमें गांठ नहीं, नहीं रहनी चाहिए, लम्स नहीं रहना चाहिए। इसको अच्छे से मसल लेना है हाथ से। ये रेडी है। और देखिए दूध काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है इस तरीके से चलाते हुए, करीब आधा लीटर दूध रह गया है ये। और अब देखिए पाँच मिनट बाद फिर ये दूध है जो 400 ग्राम करीब रह गया, तो मैंने इसके अंदर 100 ग्राम चीनी डाल दी है। चीनी आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये परफेक्ट चीनी है दो एक के जी दूध के अंदर। तो देखिए इस तरीके से चलाते हुए चीनी जैसे ही मेल्ट हो गई, तो अब मैं क्या करूँगा, ये दूध भी थोड़ा और कम हो गया है, करीब साढ़े तीन सौ ग्राम रह गया है इस कढ़ाई के अंदर पकते पकते। तो अब हमारे पास जो छेना था, एक लीटर दूध का फाड़ा हुआ, करीब 200 ग्राम छेना होता है। आप पनीर भी डाल सकते हैं इसकी जगह, उस आप बाज़ार के पनीर ले आइए, ये 200 ग्राम, वो भी कद्दूकस करके मसल के डाल दीजिए, उससे भी बहुत बढ़िया बनेगा। देखिए अब ये दूध अच्छी तरीके से पक गया, तो मैंने गैस को धीमी आंच पे कर दिया है। अब इसे अच्छे से पकाना है। देखिए इस तरीके से पकते पकते ये बिल्कुल भी इसके अंदर आपको दूध या पानी नज़र नहीं आएगा, एकदम इस तरीके से आपको पकाना है। अब देखिए अब ये पूरी तरीके से पक चुका है। आप कढ़ाई को देख सकते हो नीचे से बिल्कुल भी दूध नहीं है इसके अंदर, और इस तरीके से आपको पकाना है। अब ये पूरी तरीके से पक चुका है, गैस से हटा लेते हैं हम और गैस को कर देते हैं बंद और इसे हम नीचे उतार कर रख देते हैं। नीचे उतारने के बाद भी आपको चलाना है, कढ़ाई गर्म होती है तो कढ़ाई वो नीचे से जल सकता है, तो आप दो मिनट इसे नीचे उतार के भी चलाइए। ठंडा होने के बाद ये देखिए पंद्रह मिनट लगे इसको ठंडा होने में। आप वैसे जल्दी है तो आप पंखे से जल्दी ठंडा कर सकते हैं, एसी वगैरह के अंदर रख दीजिए, जल्दी ठंडा हो जाएगा। नॉर्मल ठंडा करना है, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। और ये मैंने लड्डू वाले पेपर कप्स लिए हैं, आपके पास है तो अगर ले सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे ही लड्डू बनाकर रख लीजिए। लड्डू देखिए कैसे बनाना है, इस तरीके से बहुत ही स्वादिष्ट और सॉफ्ट लड्डू होते हैं, देख के ही मुंह में पानी आ जाएगा। और बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है और बहुत ही सस्ती बनती है, ये भी नहीं कि महंगी बनती है। दो लीटर दूध के अंदर ये साढ़े पाँच सौ ग्राम करीब बन जाती है। सोचिए आप अगर बाज़ार से लेने जाओगे तो कितनी महंगी पड़ेगी। ये देखिए, और एकदम टेस्टी और एकदम नेचुरल टेस्ट में। देखिए इस तरीके से आपको लड्डू हाथ में लेना है, थोड़ा सा इसका ये डू, और इस तरीके से हाथ में धीरे धीरे घुमाते हुए इसको एकदम अच्छी शेप दे लेनी है गोल। तो इस तरीके से आपको सारे लड्डू बना लेने हैं और बहुत ही टेस्टी लड्डू बनते हैं इसके। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करना। देखिए आपको मैं दिखाता हूँ एक लड्डू कितना सॉफ्ट है। ये देखिए एकदम सॉफ्ट है, आप खाओगे ना तो इसका टेस्ट मैं गारंटी लेता हूँ आप कभी नहीं भूल पाओगे। ये थोड़ी सी केसर मैंने घोल के रखी थी तो हल्के से पानी के अंदर, और इस केसर की बिंदी लगा रहा हूँ ताकि इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी लगे। ये थोड़े से पिस्ते कटिंग वाले इसके ऊपर डेकोरेट के लिए लगा देते हैं हम, बहुत ही सुंदर लगेंगे देखने में भी और खाने में भी तो टेस्टी है ही। इस लड्डू को आप ताज़ा ताज़ा खाइए और ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए और लाइक शेयर कीजिए वीडियो को। तो बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूँ फिर मैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार आप सभी को मेरी तरफ।